नमस्कर दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, एक बार फिर से दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों आज हम आपको बता रहे हैं धन आने का और धन जाने का दोनों का प्रतीक और साथ ही हमारे जीवन में कुछ बदलाव है, उसको भी अगर आप देखना चाहते हैं, तो चिपकली के ये संकेत आपको अपने जीवन में ये बता देंगे और साथ ही अगर चिपकली आपको दिख जाए तो उस पर ये एक चीज डालने से माता लक्ष्मी को प्रसंद करने का शांदार उपाए हम आपको बताने वाले हैं, तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहें ताकि आपको उसकी संपुर्ण जानकारी मिल सकें दोस्तों लोग अकसर घर में चिपकली को देखते हैं जो की एक सामन्य घटना मानी जाती है, यहां तक कि हमें पता है कि चिपकली को एक सामन्य जीव जन्तू माना गया है, लेकिन जीव जन्तूओं और मनुश्यों के बीच प्रकुरूती का अपना एक अलग संबंध होता ह यह बात शायद कम ही लोग जानते होंगे, शास्त्रों में चिपकली को एक बेहत खास जीव माना गया है, शास्त्रों में चिपकली को देखने और उससे जुड़ी कई गती विधियों के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है, जिसकी जानकारी अगर आपको मालुम होत तो आप अपने जीवन में हर बुलंदी को पा सकते हैं। तो उसे मा लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। और ऐसा माना जाता है कि इस दिन छिपकली आपके उपर पढ़ जाये तो घर में वर्षोन तक के लिए सुख समरुधी आती है। लेकिन आप शायद ही जानते होंगे कि छिपकली के एक प्रयोग के माध्यम से हम अनेकों लाब पा सकते हैं। इसके संबंद में एक बहुत ही असरदार टोटका हम आपके लिए आज लेकर आये हैं। तो जानते हैं कि ऐसा कौन सा बहुत सरल काम है जिसको करने से हम अपनी किस्मत बदल सकते हैं और साथ ही अपने जीवन में तरक्की को पा सकते हैं और जिससे अपने जीवन के तरक्की के मार्ग खुल जाए। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि विडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर रबाईएगा दोस्तों आपको चिपकली दिख जाए तो सरल टोटका करके आप अपने जीवन में धन आगमन के मार्ग खोल सकते हैं तो जब भी आपको घर में चिपकली दिखें तो तुरंद भगवान की मुर्ती के पास रखा सिंदूर और चावन लाएं और उसे दूर से ही चिपकली के उपर चिडखते हुए जो कोई आपके मन में मुराद है उसको मन में बोलें और ये कामना करें कि आपकी मुराद पुरी हो जाए शास्त्रों में छिपकली को एक पूजनिया प्राणी माना गया है इसके पूजन अर्चन से धन से संबंदित परेशानिया खत्म हो जाती है और आपके जीवन में कभी भी कोई कष्ट नहीं रहता है लेकिन दोस्तों छिपकली आपके जीवन में कभी भी आती है लेकिन ऐसे नहीं कि आपने कभी भी दीवार पर चिपकली को देख लिया और आप ये उपाय करने लग जाए बलकि विशेशकर संध्यकाल के समय जब आप पुजा करने वाले होते हैं उस समय ही आपको ध्यान रखना चाहिए और ये उपाय करना चाहिए चिपकली एक ऐसा जीव है जो देखते ही लोगों को घिन आती है इससे डर के या इसे भगा कर आप अपना ही नुकसान करते हैं क्यूंकि दोस्तों इसे लक्षमी का प्रतीक माना जाता है और इसकी पुजा करने से शुब संकेत मिलते हैं लेकिन जब दिपावली की सफाई करें या जब भी कभी आप अपने घर में सफाई कर रहे होते हैं और आपके सामने मरी हुई चिपकली आ जाए तो ये एक अशुब संकेत माना जाता है तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपके हथों से सफाई करते हुए चिपकली या उसका कोई बच्चा मर जाए तो तुरंद उसका संसकार कर दें यानि कि जमीन में गड़्डा खोद कर उसको दबा देना चाहिए इससे आप हत्या के पाप से बच जाएंगे और माता लक्ष्मी भी आपसे नाराज नहीं होंगी नहीं तो दोस्तों आपके जीवन में ऐसे कश्ट आने लग जाते हैं जिसे आप अपने जीवन में सोच ही नहीं सकते कि क्या हो रहा है और क्या करने की वज़ह से आपके जीवन में ऐसे संकेत बार-बार आ जाते हैं चिपकली की आवाज सुनाई देती है तो ये बहुत ही शुब माना जाता है। ये आपके जीवन में अचानक कोई धन प्राप्ती का संकेत देता है, कोई शुब समाचार मिलने का संकेत देता है, या फिर ये आपको कोई शुब फल मिलने का संकेत हो सकता है। और अगर आपको छिपकली का कोई समागम देख जाए, तो इसका मतलब है कि आपका कोई पुराना मित्र आपसे मिलने वाला है, और आपके जीवन में कोई संकेत मिल रहा है कि आप जो ढून रहे थे, आप जिस व्यक्ति से मिलना चाहते थे, कि वो व्यक्ति आपके सामने आए और अब आपको ऐसा लगेगा कि ये कैसे हो गया और इस प्रकार के आपके जीवन में कोई नए संकेत दिखाई देंगे। एक ऐसी भी चीज है कि अगर आपको सपने में चिपकली मरी हुई दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि आपके उपर कोई बड़ा कश्ट आने वाला है या फिर आपको अपने जीवन में कुछ ऐसी खबर मिलने वाली है जिसका आपको पहले कोई अंदाजान ना हो। ये हमा का संकेत है ये भी कहा जाता है कि अगर घुटने में चिपकली गिर जाती है तो ये बहुत ही शुभु माना जाता है अगर आपको खाना खाते समय चिपकली दिखाई दें तो समझ लीजिए आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है लेकिन अगर आप खाना खा रहे होते है और अचानक आपके पैरों में चिपकली आजाती है तो कोई बीमारी आपके जीवन में आ सकती है माना जाता है कि अगर आपके घर में चिपकली हो और आप लोग आपस में बाते कर रहे हैं और उसी समय अगर छिपकली आवाज करें तो इसका मतलब है कि आप जो बातें कह रहे हैं वो सच होने वाली है कहा ये भी गया है कि माथे पर छिपकली गिरती है तो इसका मतलब है कि आपको बहुत ही जल्द धन की प्राप्ती होने वाली है साथ ही अगर छिपकली किसी भी कीड़े या पतंगे पर जपके और आप उसे देख लेते हैं आप उसके बीच में आ जाते हैं तो समझ लीजिए किसी धन के आगमन के साथ साथ ही धन का नुकसान भी होने के संकेट दिखाई दे रहे हैं अगर ऐसा संकेत आपको मिले तो आपको इस बात को तुरंध ही समझ जाना चाहिए अगर आप अपने किसी कार्य हेतू जा रहे होते हैं और उस कार्य के लिए जैसे ही आप प्रस्थान करने वाले होते हैं बहुत ही कम ये होता है लेकिन जब भी आप प्रस्थान करने वाले होते हैं और दो छिपकलियां आपके सामने लड़ती हुई दिखाई दे जाती है तो इसका मतलब है आप उस कार्य के लिए जाएंगे तो उसमें सफलता आपको मुश्किल से मिलने वाली है। उसके लिए आपको काफी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आपको उस कार्य में सफलता मिले या ना मिले इस बात के उपर कभी आपको कोई भरोसा नहीं करना चाहिए। आपके शरीर पर छिपकली गिर जाए तो उससे भी आप कई चीजों का पता लगा सकते हैं। लंबी होती है। लेकिन अगर छिपकली आपके बाल में यानी विशेशकर महिलाओं के जैसे लंबे बाल होते हैं, वैसे बालों में फस जाती है या उस पर गिरती भी है तो संभल जाईए। इसमें आपको कोई बुरी खबर आने के संक यत भी हो सकते हैं। इसलिए दोस्त माता लक्ष्मी का जला कर आपकी जो भी मुनोवांचित इच्छा है वो माता लक्ष्मी से मांग लेनी चाहिए। निश्चित तोर पर आपकी ये इच्छा पुरी हो जाती है और साथ ही पूजा घर में ये घटना होने से आपका सारा काम भी बन जाता है। अगर आपको लगता है कि बार-बार आपको अपने सपने में छिपकली जगडती होई दिखाई देती है, आपको ऐसे सपने बार-बार आते हैं तो इसका मतलब है किसी प्रकार के विवाद में आप फंसने वाले हैं और उसका पूर्व संकेत आपको मिल रहा है। इससे आपको सावधान हो जाना चाहिए और आपको अपने जीवन में उसी अनुरूप कार्य करने चाहिए ताकि आपको अपने कार्य में असफलता हाथ ना लगें। कुछ गलतियां होते है और उसको उसका पच्चतावा भी करना पड़ता है। झालपको अजस्थ प्याए दापको अपको झालप सावधान होोते हैं। कुछ गलतियां होते हैं। कुछ गलतियां होते हैं। झाल झाल